So hey guys, welcome back to my YouTube channel. कैसे हो आप सब? आशा करता हूँ आप सभी होंगे ठीक। तो भाई जैसे आपने टाइटल और थंबनेल में देख लिया होगा, ये वीडियो होने वाली है एक ऐसे टॉपिक पे ऊपर जिस टॉपिक के लिए हर मतलब बंदा यूट्यूब खोलता ही है और चलाता है कि इस टॉपिक के ऊपर वीडियो चाहिए। तो आज तुम्हारा भाई उस टॉपिक के ऊपर वीडियो लेके आ गया है। जी हाँ, इस बार मैं गया था Roadies Karm Ya Kand, मतलब जो Roadies 2023 ऐसा बोल लो। तो मैंने दिल्ली से ऑडिशन दी थी भाई, और 15 अप्रैल को ऑडिशन थी दिल्ली में। और तो जो भी आपके क्वेश्चन होंगे, जो मेरे दिल में क्वेश्चन थे, जो मैंने यूट्यूब से ट्राई करे थे ढूंढने के लिए, वो सारे क्वेश्चन मैं आप सभी के सामने क्लियर करूंगा। और मैं अपना बिल्कुल जो मैंने एक्सपीरियंस करा और जो गलती मैंने करी और जो आपको नहीं करनी है, मैं सारी चीज़ें क्लियर करूंगा। और मतलब मैं अपना पूरा एक्सपीरियंस शेयर कर रहा हूँ। देखो, एक से मतलब लेकर लास्ट तक जो भी था, मैं कौन से राउंड तक गया, कितने राउंड होते हैं, मैं कौन से राउंड से बाहर हुआ, क्या मेरी गलती थी, मैं सब बताऊंगा। तो मेक श्योर अगर चैनल को सब्सक्राइब नहीं करा है तो प्लीज़ यार अपने भाई समझकर जो आपके लिए इतनी इन्फॉर्मेटिव वीडियो ला रहा है उसके लिए प्लीज़ एक बार सब्सक्राइब कर दो यार कभी। हाँ, तो स्टार्ट करते हैं इस वीडियो को। तो सबसे पहला क्वेश्चन होता है कि यार देखो, अगर आज ऑडिशन है तो हम जाएं कब ऑडिशन देने, टाइमिंग क्या रहेंगी? क्योंकि जब भी Roadies की ऑडिशन आती हैं तो टाइमिंग का कोई अता पता नहीं होता कि कब टाइमिंग है, सिर्फ डेट आ जाएगी और टाइमिंग कोई नहीं होती। बस ये पता होता है कि हाँ गेट खुलेंगे अपने दस बजे, तो दिल्ली में भी दस बजे खुले। तो क्या हुआ कि मैंने भी यूट्यूब पे देखा और किसी यूट्यूबर ने बताया था कि भाई पिछली रात से लाइनें लगना स्टार्ट हो जाती हैं। तो मैंने भी सोचा यार चलो कि पिछली रात से लाइन स्टार्ट हो जाएंगी तो मैं जल्दी चल जाऊंगा, लाइन में लग जाऊंगा, सुबह जल्दी चले जाऊंगा और Roadies ऑडिशन दूंगा, Roadies बन जाऊंगा। <laughs> तो यार वैसे इसलिए मैं क्या किया कि मैं निकल गया घर से नौ बजे के करीब गुड़गांव से, और एक घंटे में पहुंच गया जवाहरलाल नेहरू स्टेडियम जहां पर ऑडिशंस थी, ठीक है। और दस बजे मैं क्या देखता हूँ भाई, भीड़, मतलब ऐसा लगा लो कि पाँच सौ आदमी उस टाइम था, मतलब तीन सौ चार सौ के अराउंड तो था। तो मैं भी गया और वहाँ पर देखो क्या हुआ, तो नहीं नहीं ये मैं अगली वीडियो में बताऊंगा कि मेरे साथ क्या हुआ, तो पूरी स्टोरी वाली वीडियो भी मैं डालूंगा, बट अभी जो आपके क्वेश्चंस हैं मैं वो क्लियर करता हूँ। तो यार देखो, पहला क्वेश्चन होगा आपका कि कब जाएं। तो यार पिछली रात को तो बिल्कुल भी मत जाओ, ठीक है। अगर आपकी ऑडिशंस है पंद्रह को तो पंद्रह को ही जाओ, अगली सुबह जाओ, सात आठ बजे के करीब जाओ। पिछली रात जाके कोई फ़ायदा नहीं है, क्योंकि अगले सुबह तक ना तुम्हें खाने मिलेगा, ना बैठने मिलेगा, ना सोने मिलेगा, तुम थक जाओगे और ऑडिशंस के टाइम बिल्कुल नील, ख़त्म, कुछ नहीं कर पाओगे वहाँ पर। तो सबसे मेन बात कि अगली सुबह जाओ, बिल्कुल तैयार श्यार होके बढ़िया कपड़े डाल के निकलो और बड़ी ऑडिशंस दो और बस। सेकंड क्वेश्चन कि कितने राउंड होते हैं, ठीक है। Roadies के लिए जाएंगे कितने राउंड बाद, पहला ही राउंड में टीवी पे आ जाएंगे, दूसरे राउंड में टीवी पे आएंगे, तीसरे राउंड पे टीवी पे आएंगे, कब टीवी पे आएंगे <laughs> सॉरी आएंगे सब, मतलब सभी को टीवी पे तो आना है। तो देखो यार, सबसे पहले होता है G D one. G D one में क्या होता है कि तुम जाओगे, मतलब तुम लाइन में लगोगे, और भाई बहुत भगदड़ होती है दिल्ली में तो यार। तो जैसे तुम लाइन में लगोगे, अंदर तुम्हें कुछ नहीं ले जाने मिलेगा, बॉटल, चार्जर, फ़ोन सब, मतलब फ़ोन दे देंगे और बाकी सब फेंक देंगे। तो मेक श्योर कि कपड़े और फ़ोन हो बस, या कोई और उसके पास पकड़ा देना, मतलब लाइन में लगने से पहले। हाँ, तो अंदर जाओगे, सबसे पहले तुम्हें देंगे एक फॉर्म। जैसा आपने सुना होगा ना, Roadies का एक फॉर्म होता है, उस पर क्वेश्चन होते हैं बहुत ट्रिकी ट्रिकी से, और मतलब ऐसे कि जिस पे वो गाली देंगे हमें, तो वैसा एक फॉर्म था, वो फिल करना होता है, वो सबमिट करना होता है। उसके बाद होगी कॉल स्टेज पे से, तुम्हारा बैच लगता है ना जो यहाँ पर, तो वो कॉल लगती है स्टेज पे से, और फिर जाते हैं पंद्रह पंद्रह के ग्रुप में जीडी रूम में, समझ रहे हो, जीडी रूम में जाएंगे और वहाँ भाई काला कमरा, काली कुर्सियाँ, काले कपड़े डाल के आगे बैठे होंगे जजेस, और भाई जो फटती है उस टाइम मैं नहीं बता सकता। तो वो होता है जी डी वन, और तुम्हारा भाई क्लियर कर पाया था जी डी टू तक। और देखो पहले जी डी वन होता है, फिर होता है जी डी टू, उसके बाद होता है अपना पी आई, जो होता है टीवी पे, जो उसको टीवी राउंड भी बोलते हैं, तो वो होता है पी आई। तो मेरा जी डी वन निकला था, जी डी टू में आपका भाई रह गया, तो चलो अगली बार ट्राई कर सकते हैं, पर मेरा बस का नहीं रह रहा अब। तो यार देखो जी डी वन में, और देखो जी डी वन में कैसे क्वेश्चन पूछेंगे। सबसे पहला क्वेश्चन होगा तुम Roadies क्यों बनना चाहते हो, उससे आगे मतलब, और मैक्सिमम पंद्रह सेकंड बात करेंगे तुम्हारे से, पंद्रह सेकंड, उसमें तुमने उनका मतलब कुछ ऐसा बोल दिया कि वो हो गए तो मतलब तुम हो गए। तो G D one, G D two होता है, उसके बाद होता है पी आई, ठीक है। तो ऐसा, और जी डी वन आज हुआ तो रात को कॉल आएगी कि आप हो गए, अगले जी डी के लिए यहाँ आ जाओ। और जी डी टू के लिए वैसे होता है, रात रात को कॉल आती है और कि आप टीवी राउंड होगा और वही उसी शहर में होगा जहाँ तुम होते हो। फिर उसके बाद जब तुम टीम के साथ, जब तुम सेलेक्ट हो जाओगे टीवी राउंड पे भी, तो उसके बाद जाते हो तुम, मतलब जो पूरी टीम होती है उनकी Roadies की, उनके साथ तुम जाते हो जो एक महीने के उस पर, तो वो बाद में बात है। तो पहले होता है जी डी वन, फिर होता है जी डी टू, और हर बार तुम्हारे से फॉर्म भरवाएंगे, हर बार तुम्हारे से क्वेश्चन पूछेंगे। और हाँ, अगर तुम्हें ये भी, मेरे पास फॉर्म की फ़ोटो है कि क्या क्वेश्चन पूछे थे। और हाँ यार देखो, एक ये टैगलाइन होती है ना, जैसे रोडी रेवोल्यूशन, Roadies Karm Ya Kand, इस बार था कर्म या कांड। तो यार देखो, ये इस पे भी क्वेश्चन आते हैं, फॉर्म पे भी इससे रिलेटेड क्वेश्चन थे। और तुम्हें फॉर्म पे के रिलेटेड वीडियो चाहिए कि मैंने क्या फॉर्म पे भरा था और क्या क्या भरना चाहिए, क्या नहीं भरना चाहिए, उससे रिलेटेड वीडियो चाहिए तो बता दो, कमेंट कर दो, मैं डाल दूंगा।
और मेरी पूरी स्टोरी की Roadies की क्या रहा, मेरा कैसे रहा, पूरी एक एक स्टोरी मैं एक्सप्लेन करूँगा अगली वीडियो में, तो वो भी देख लेना। इसमें मैं तुम्हारे पॉइंट्स क्लियर कर रहा हूँ बेसिकली, ठीक है। तो ये गलती मैंने करी थी कि जल्दी गया था, नहीं जाना है। और अच्छा जितना हो सके ना अपने को कंफर्टेबल रखना है, रिलैक्स रखना है, कोई टेंशन कोई बर्डन, खाना पीने का पूरा ध्यान रखना, मतलब हर चीज़ का ध्यान रखना, ठीक है। चद्दर वगैरह ले जाके अगर जाना होगा, सुबह ही जाना होगा तो आराम से गाड़ी में जा रहे हो तो सो जाओ सब, मतलब ऐसी कोई वो नहीं करनी, ठीक है। और दूसरी बात है यार, देखो हाँ, कौन सेलेक्ट होगा? सेलेक्ट वो होगा, देख यहाँ जो आदमी होगा ना वो सेलेक्ट नहीं होगा, या तो यहाँ या तो यहाँ। <laughs> मैं सही बता रहा हूँ। या तो मतलब कुछ ऐसा है कि लोग तुम्हें देख के हंसेंगे तो तुम सेलेक्ट हो, या तो कुछ ऐसा होगा कि लोगों की तुम्हारे तुम्हें देख के आंखें फट जाएंगी तो तुम वैसे हो। मिडल में जो है ना वो कहीं नहीं जा सकता। तो यार देखो, और सबसे मेन पॉइंट, अगर तुम्हारे पास फ़ैन बेस है, पचास हज़ार सब्सक्राइबर यूट्यूब पे, एक लाख सब्सक्राइबर यूट्यूब पर, छोटे मोटे यूट्यूबर हो, कहीं कोई वीडियो वायरल हो गई है और कुछ भी ऐसा रिलेटेड है कि तुम्हारा कुछ भी फ़ैन बेस है, तुम्हें लोग देखना पसंद करते हैं, तुम सिलेक्ट हो जाओगे। बस वो बताना कि मैं सर ऐसा है, मेरी वीडियो वायरल हो गई थी या वो वीडियो आपने देखी होगी इंस्टा पे, वो मैं हूँ, बस तुम्हें ये बताना, तुम सिलेक्ट हो जाओगे, ठीक है। और मैंने क्या किया था वो मैं तुम्हें दूसरी वीडियो में बताऊँगा। तो इसमें मैं तुम्हारे क्वेश्चंस क्लियर कर रहा हूँ। तो पहली बात, टाइम से जाना, अगली सुबह रिलैक्स होकर जाना, बढ़िया खाना पीना, क्या क्या बोलना है, मतलब ये चीज़ें लेके जाना कि तुम्हारी पर्सनैलिटी कैसी होनी चाहिए। और क्या होता है यार, हाँ यही होता है, तीन राउंड होते हैं, G D one, G D two और पी आई। पी आई होता है टीवी पे, मतलब दो राउंड होते हैं टीवी से पहले। और क्या होता है भाई, दिल्ली में यार रश बहुत होता है, और मैं तुम्हें क्या बता सकता हूँ। तो बस यही है यार, और कुछ भी किस कोई भी मतलब मैं अपना पूरा एक्सपीरियंस बता दिया आपको। और इससे रिलेटेड तुम्हें और भी वीडियो चाहिए तो कमेंट कर दो, तुम्हारा भाई बना देगा वीडियो। और मेक श्योर लाइक कमेंट, और दूसरी वीडियो भी देख लो अगर मैं डालूंगा Roadies से रिलेटेड। तो बाय बाय, मिलते हैं अगली वीडियो में, और अगले साल तुम्हारा भाई बनेगा Roadies. चलो ठीक है यार।